विपक्ष ने कल राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के विरोध में बड़ी रैली निकालने की तैयारी की थी। इस बीच अब BJP ने विपक्ष को घेरने के लिए mumbai में माफी मांगो आंदोलन का आगाज किया है। महाराष्ट्र में कल का दिन काफी अहम होने वाला है। कल विपक्ष महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के विरोध में बड़ी रैली निकालने की तैयारी की। विपक्ष mumbai के भायखला इलाके से CSMT तक रैली निकालने वाले हैं और अब BJP ने भी पूरे विपक्ष को घेरने के लिए खासकर Shiv Sena और Congress को निशाना साधते हुए पूरी mumbai में माफी मांगो आंदोलन का आगाज किया है। कल BJP के जितने भी विधायक और पूर्व नगर सेवक हैं वो अपने अपने इलाके में माफी मांगो आंदोलन करने वाले हैं। बता दें कि महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में अपनी हालिया टिप्पणी के बाद राज्य में राजनीतिक तूफान खड़ा कर दिया है। एक सभा को संबोधित करते हुए राज्यपाल कोश्यारी ने छत्रपति शिवाजी महाराज को पुराने समय का प्रतीक बताया था। इस टिप्पणी से कई लोगों और विपक्षी दलों में भारी नाराजगी फैल गई। मराठा राजा के वंशजों में से एक उदयन राजे भोसले ने केंद्र से कोश्यारी के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। शिवाजी महाराज के प्रत्यक्ष वंशज संभाजी राजे छत्रपति ने राज्यपाल से अपनी टिप्पणियों के लिए माफी मांगने को कहा, जबकि शिवेंद्र सिंह भोसले ने कहा कि यह जनता का ध्यान हटाने का प्रयास था। वहीं दूसरी तरफ मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज पर अपनी टिप्पणी को लेकर राजनीति के बीच महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखा है। कोश्यारी ने अमित शाह को पूरी घटना से अवगत कराया और उनसे सलाह ली। उन्होंने पत्र में कहा है कि वे शिवाजी महाराज और महाराणा प्रताप जैसे व्यक्तियों का अपमान करने के बारे में कभी सपने में भी नहीं सोच सकते। यह पहली बार नहीं है जब कोश्यारी ने अपनी टिप्पणी को लेकर विवाद खड़ा किया है। जुलाई में कोश्यारी ने कहा था कि अगर गुजरातियों और राजस्थानियों को mumbai से बाहर कर दिया गया तो mumbai में कोई पैसा नहीं बचेगा और यह भारत की वित्तीय राजधानी नहीं रहेगा।